अब बात अधीक के बंबास पर चलेगा योगी का बुल्डोजर तो पुर्वांचल में दैशत का दूसा नाम माफिया डॉन अधीक एमत के गैंक्स के ठिकाने पर थोड़ी देर बाद बुल्डोजर का एक्शन होने वाला है अधीक गैंके सबसे बड़े बंबास गुड्डू मुसलिम का घर आज मिट्टी में मिलाया जा सकता है गुड्डो मुसलिम उमेश पाल हत्या कार्ड में आरोपी है वो CCTV में बंफिकता हुआ नजर आया था हत्या के आरोपी गुलाम मुहमद के घर पर भी बुल्डोजर चलाने की तैयारी हो रही है CCTV में गुलाम मुहमद एक दुकान से निकल कर गोली चलाता हुआ दिखा था सफदर अली का घर गिरा दिया गया और आज गुड्डू मुसलिम के घर पर बुल्डोजर का आक्शन हो सकता है गुड्डू मुसलिम बहुत बड़ा अपरादी है मडर और डकैदी के कई अपरादों में वो शामिल रहा है कल सफदर अली के घर पर बुल्डोजर का आक्शन हुआ उसके बाद ये मकान किस तरह मिट्टी में मिल चुका है एक रिपोर्ट के जरी आपको लिखाते हैं अब उमेश पाल की हत्या के बाद माफिया अतिक अहमत के गुर्गो अतिक के करीबियों के खिलाफ एक्शन लगातार जारी है लगातार बुल्डोजर चल रहा है अब ये जो सफदर अली का मकान है सफदर की जांसन गंज में ऐसे से गन हाउस की नाम से दुकान है अब आरोप है कि सफदर की दुकान से अतिक अहमत और उसके गुर्गों को हत्यार सप्लाई करने का काम होता था हलाकि ये जो मकान गिराया गया है अलीशान मकान था उसको कहा जा रहा है कि इसका नक्ष़ा पास नहीं था इस हारोप में इसको उपर बुल्डोजर चलाए गये है लेकिन जिस तरह से उमेश पाल की हत्या हुई ये कहा जा रहा है पुलिस जाच कर रही है कि जो हत्यार इस्तिमाल हुए उसमें वो कहीं सब्दर की दुकान से तो नी सप्लाइ किये गए थे इसकी जाच फिलाल की जारी है पूरा मकान मिटी में मिल चुका है काफी आलीशान मकान था तीन मंजिला मकान था और उसको बुल्डोजर से इस तरह से गिराया गया है और प्रियाग राज के चकिया में सब्दर अली से एक दिन पहले जफर के मकान को भी घृआाा गया था यह मकान भी मतिया मेट हो चुका है और यह मकान अब किस हलात में यह बता रही है हमारे समधाता रुचिकुमार उमेश पाल की हत्या के बाद प्रियाग राज में मुख्यमंसी योगी आदितनात का बुल्डोजर चलना शुरू हुआ बुल्डोजर का सबसे पहले निशाना बना ये मकान जो जफर अहमत का है जिसमें कहा जा रहा है कि शायसता परवीन अतीक अहमत की पत्नी किराय पे रहती थी अब अतीक अहमत की पत्नी शायसता परवीन का उमेश पाल की हत्या में एफ आयर में नाम है अब इस मकान का अहम रोल माना जा रहा है उमेश पाल की हत्या में क्योंकि जो गाड़ी इस्तिमाल हुई थी उमेश पाल की हत्या में वो गाड़ी यहां सामने गली में बरामद हुई थी बिना नमबर फ्लेट की सफेद रंगी गाड़ी थी अब यह भी कहा जा रहा है कि क्योंकि शाहिस्ता परविन यहां रहती थी तो अतिक का जो बेटा जो फरार है असाद वो भी यहां आया और जो शूटर्स जिन्होंने उमेश पाल की हत्या की वो इस घर में आते जाते थे और हत्या के बाद भी वो इस घर में यहां पर आये थे इस पे पूरा बुल्डोजर चलाया गया है ये कहा जा रहा है कि इलीगल तरीके से बिना नक्षा पास कराई ये मकान बनाया गया था शायस्ता परवीन क्योंकि इस घर में पिछले दो साल से रह रही थी यहां से मुश्किल से सौ मीटर दूर अतिक एहमत का घर है घर हुआ करता था जो मिट्टी में तबदील हो गया है जिस पर बुल्डोजर पहले ही चल चुका है वो जब घर गिर गया तो शायस्ता परवीन यहीं रह रही थी और इसको पूरा गिरा दिया गया है ये भी आलिशान मकान हुआ करता था और पुलिस को शक है कि जो उमेश पाल की हत्या हुई है उसमें इस मकान का बड़ा रोल हो सकता है और यहां पर साजिश रची जा सकती है और जो शूटर्स क्योंकि गारी यहां पर मिली है तो हत्या ये वारदात को अंजाम देने के बाद ये शूटर्स यहां भी आ सकते हैं योगी आदितिनाथ ने 2017 में उत्तरप्रदेश का मुख्यमंतरी बनने के बाद उत्तरप्रदेश के माफियाओं की कमर तोड़ी अतीक एहमद के सामराज्जी को पहले ही ढहाया जा चुका है अगर आप चक्किया के इस इलाके से गुजरेंगे तो आपको एहसास होगा कि किस तरह योगी ने माफियाओं की कमर तोड़ी है यहां पर केवल मकानों के मलबे नज़र आ रही है इन्ही में एक अतीक एहमद का भी मकान है यह मकान अब किस हालत में है परूची कमार की रुपोट के जरीए देखिए और समझेए उतर प्रिदेश में 2017 में योगी आदितनाथ की सरकार बनी और मुक्की बंतरी बनते ही योगी आदितनाथ ने माफियाओं के खिलाफ एक्टिन शुरू कर दिया बुर्डोजर चलने लगा और अतीक एहमद का सामराज भी धीरे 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 द्वहस्त होने लगा यह प्रियागराज का चकिया इलाका है और यह अतीक एहमद का कभी आलिशान मकान हुआ करता था करीब चार भी गहा जमीन पर यह फैला था सफेद रंका बंगला था सामने यहाँ पर गेट था और पूरा यह मैदान था और पीछे घर बना था इसमें अतीक एमद अपने परिवार के साथ रहता था, साथ में अतीक का भाई अश्रब भी यहां अपने परिवार के साथ रहता था, जो राजूपाल की हत्या जो बीएसपी का विधायक थे, राजूपाल उनकी हत्या का मुख हारोपी है, यहीं पर बैठकी हुआ करती थी अ अतिक हमत की लेकिन योगी आदितनाथ सरकार ने बुल्डोजर चलाया और इस मकान को मिट्टी में मिला दिया यहाँ पर एक बोर्ड लगा है जो डियम प्रियागराच से लगा हूँ के अगर ऐसा है तो आप अपनी बकरियों को एक करोड फ्रीडम एप के जो ग्राग है उनक उसमें गर पुर्ट किया गए है क्या है रिय्यान प्रात करके जो पैसा कमाया था उससे यह नbnया गिया था अब यह पूरा मकान जमीन दोज हो गया है अतिक अहमत का यहां पर कुछ भी नहीं बचा है सामने एक बाड़ा जरूर दिख रहा है जो जिसमें अतिक अहमत खुंकार कुटों का शौकीन था वो कुटे अभी भी यहां पर हैं और अतिक का जो गुरगे हैं वो इनको खानावाना खिलाने का काम करते हैं यहां से मुश्कित सौ मीटर दूर सामने गली है जहांतिक अहमत की पत्नी शाहिस्ता परवीन यह मकान जमीन दोज होने के बाद वहां पर रह रह रही थी और यह पूरा जो चक्किया इलाका है, यहां अतीक एहमत, उसके रिष्टदार, उसके गुर्गों के घरते और सब पे कारवाई हुई है, करीब एक दर्जन मकान दुकार, यहां पर या तो उस पर बुल्डोजर चला है या उसको जब्द कर लिया गया है.